तो चलिए मैं आपको अभी आगे जो बताऊंगा वो वो गंगा के साथ जुड़ी हुई कहानी गंगा के साथ जुड़ी हुई कहानी आपने देखा शांतनी और गंगा पृत्वी लोग पर थे और उन्हें ने शादी की थी उसके बाद में आपने तो देखा है पुरी महाबारत में लेकिन मैं आपको लेकर चलता हूँ पीछे स्वर्ग लोग में कि वो भी स्वर्ग लोग से खा क्रहा सकते थे, उनको ये हुआ ठाह है बहर है उनको ये प्रिएलेज था जिस्को आफकर चाटिंसन हो कि वहाँ जाकर उनके दर्बार में बैट के ये है राजा बैठे होएं, बात्चीज चल रही होगी, उसी वक्त गंगा जी के एंट्री होती है, जैसे कि मैंने का गंगा जी तो थी वो ब्रह्मा की मानक्स पुत्री थी, उनकी पुत्री थी वो, तो वो आती है महाँ पर, और वो जैसे ही आती है, तो डेफिनेटली उसकी सुगं तो मातावरन में फैली जाती है, गंगा जी है, स्वच पवित्र, जैसे ही एंटर करती है, लिखी विधी का विधान देखे, सबको पता लगता है गंगा जी आ रही है, लेकिन उस वकत अचानक हवा चलती है, जोर की हवा चलती है, एक हवा का जोंका आता है अचानक, और ग वहाँ पर बैठते हैं, वो लोग अपना सिर मून नीचे जिका लें, लेकिन उसमें वो जो राजा जिसकी मैं बात कर रहा हूं, वो गंगा जी के रूप को देखे मोहित हो गया था, वो देखता रहता है अपनी आँखों खुली रखकर, गंगा भी हिल जाती है, सब चीज कैस जाओ तुम, तुम्हें कोई लजजा नहीं, कोई तुम्हें शिश्च्रता नहीं, तुम जाओ कि इस क्रिया के मैं तुम को आभी देखा दीव लिए तूम जा पर फृतुक्षिपधों पृत्वर हो और वो भबरा जाता है और उसी व कि वोगत वो हो वहां से उसका जाना कि देखते रहे ब्रह्मा जी को वह भी बुरा लगा तू तूने भी असन भितार दिखाई है निरलज्जता दिखाई है जाओ तुझे भी रहना पड़ेगा पृत्वी पर और गंगा हाथ जोडती जोडती लेकिन शाप का एक प्रताप होता है दोनों के दोनों उदर से राज ही है यहां से वो राजा आ रहा है और पता लगा सड़नली समीब से बसू आये जो एक्दम बेहाल थे बहुत दुखी थे चिंतित थे तक गंगा ने पूछा क्या हुआ तुग है सब लोगों को क्या हुआ आप लोगों का चेहरे उतरे हुए हमें मैं ऐसे से गर्दिम कर दि तो गंगा जी ने साथ में चलते चलते काता ठीक है माय तुम सभी लोगों को जन्म दूंगी लेकिन बहुत जल्दी मुक्त करते हुए अब आप देखिए कि शांतनू वही राजा शांतनू के रूप में जन्म लेता है और गंगा को नीचे आना है और शांतनू आपने में बहुत ही एक नारी दिखती है अब उनके उसको रूप को देकर वो मोहित हो जाते है और आप में देखा है कि वो किस तरह से प्रपोस करते है कि हे देवी कौन होगा तो वो बताती तो नहीं है कि मैं दंगा हूँ लेकिन वो जीरिदे कहते है कि मुझे मैं आपको देखक स्विकार करेंगी अब उसमें गंगा जी ने कहा उनको कि ठीक है राजन मैं तुमारी पत्नी बनना स्विकार करूंगी लेकिन एक शर्त पर करूंगी शर्त वो होगी कि मैं जो कुछ भी करूंगी आप कभी भी कोई भी प्रश्न मुझ से नहीं पूशे अब राजा तो आपको पता है कि गंगा के भाप पहला पुत्र पैदा हूँ और पहली संतान को गंगा ने उठाया अपने गोद में और धीरे धीरे गंगा नदी की किनारे पर आई अब शांतनु देख रहा था वो लेके कहां जा रही है और वहां पर जाके आपनोंनों देखा हुआ हुआ वहां पर जाके उस गंगा ने वो पहले पुत्र को नदी में परवाह करा दिया राजा ने रोकने की कोशिश की राजा को याद आया कि मुझे कुछ भी बोलू और उसने उस वोकत कहा था कि अगर तुम कुछ भी बोलोगे मुझसे कुछ भी परश्न करोगे तो मैं राजन आपको छोड़कर चली जाओं ये बात उसने शुरू में राजा से कही तो राजा रोक गया तो इस तरह से पहला पोत्र दूसरा पोत्र तीसरा पोत्र चौधा पोत्र पांच्वाँ पोत्र छटा पोत्र राजा के सबर का बांट टूटता था लेकि रोक लेते थे कि नहीं मैं कुछ बोलूंगा तो गड़ बोड़ी आएगी फिर पता लगा छे तक तो साथ तक उसके सब्रकापाण टूट गया आठवें पुत्र को जब पैदा करके जब गई नदी के किनारे तो शांतनों पीछे पीछे गए और उसने का था ठहरो कौन हो तुम किस तरह किनारी हो त अब गंगा उठती है और देखती है उनको कहती है राजन मैंने आपको पहले ही का था कि मैं जो कुछ भी करूं आप मुझे प्रश्न नहीं पूछोंगे और जिस दिन ये प्रश्न पूछोंगे उस दिन मैं चली जाओंगी तो मैं जा रही हूं लेकिन हां मैं इस पुत्र क पैदा हुआ था वो देववरत था इसका नाम बाद देववरत खा गया था भीश्न पितामा थे और जो बिगिनिंग के आपने संझाओगा मैरी कहानी का साथ पुत्र ये वही वसू थे जिनको गंगा ने कहा था कि मैं तुमको मुक्ती देती जाओंगी जो ये ये शाप ल कर देववरत उस चोटे से बच्चे को लेकर गंगा चली गई अब देखिए पितामा भीश्यम की ये इंट्रेस्टिंग जन्म की कहानी है जन्म क्यों लिया उनने क्यों लेना पड़ा हो ये आपको समझ में आया होगा अब मैं यहां से आगे बढ़ता हूं बताता हूं कि मैया उस चोटे से पुत्र को लेकर चली गए सोलह साल के बाद में सोलह साल के बाद में फिर वही शांतनुक गम चली गई उसको गम था उसको दुख था वो हमेशा घूमते रहते थे गंगा किनारे बटकते रहते थे उदास रहते थे और अचानक सोलह साल के बाद में अचा उन्हें उसने देखा कि गंगा का पानी रुका हुआ है गंगा का पानी तो बैता रहता है अचानु उन्हें देखा रहे पानी को क्या हो गया वहां तक पानी आगे पानी नहीं जा रहा है उनको कुछ बड़ा कोतुहुल हुआ भागे जाके देखा उन्हें ने देखा कि एक प्रवह को रोक रहा है और उसने एक बांध बना दिया और गंगा को रोक दिया है वो देख रहे राजा उसको कि यह कौन हो सकता है और नो देखें वो सड़नली वहां पर गंगा merelyया आती है और उसको देखे वो बच्चा उसकी तरब बसा ह। माते, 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 तेखो, देखो, देखो, मैंने नदी के प्रफाय को रोक तिया वह ऋमाइल करती है अब ये जो रहता है अपनाव, शांतन हो, वह उनको देख्किन होता है जब घंगा को देखता है तो घंगा के पास जाता है अरे घंगे हैं? तो बोले हाँ मैं हूँ बोले ये लड़का कौन है? भूरा राजन ये तुम्हारा ही पुतर है जिसको मैं लेकर गई थी इसको मैंने सारे के सारे धर्म सिखाएं हैं स्वर्ग में रहने वाले गुरुओं से शिक्षा दिलवाई है ये बहुत धर्म का ग्यानी बना है अब मैं इस पुत्र को तुम्हें जैसे कि मैंने तुम्हें मैंने प्रामिस किया था मैंने कहा था कि मैं तुम्हें को छोड़ के जाओंगी मैं इस पुत्र को तुम्हें हवा पिर गले मिलते हैं और देखते हैं तो गंगावा से चली जाती है। कि यह तो बहुत ही वीर है। उसकी वीरता में एक कहानी थी जो मैं आपको सुनाना चाहूंगा। कि देववरत जब जवान था तो मालूं पड़ता है कि कुछ गाये जुराकर जो राजा था काशी दरबार में जिसको वो भीशिम पितामा में मिलते हैं। वो राजा उन गायों को लेकर चला जाता है यहां खबरे आती हैं कि भी वो वो लेकर चला गया है। अब राजा शांतनू कुछ करने जाए, ब심ता पिताश्री मुझे करने था उसका। और वो जाता है रथ मैं अकेला और उस राजा को रोकता है। उसके साथ युद्ध होती है, तो बालक है, वगला आप युद्ध करो, युद्ध करके उसको पकड़के उसको लपेट के उसको बांध के राजा के सामने लिया आता है, बहुत बड़ा राजा था, जो आगे मैं बताऊंगा जिसकी वज़े से भीशन पितामा की मृत्यु तै होई थी, अमबा अंबी के, अमबालिके की कहानी इस राजा के साथ में जुड़ी वेड़ी, मैं आपको बागे बताऊंगा, लेकिन यहां पर जब लेकर आते हैं, तो पिता शांतनु खुश होते हैं, बताँ मैं क्या करूं इसका, बहला जो तुम को लगया अच्छा करो, तो बहलता है, जाओ मैं तुम को च्छमा कर देता हूँ, उस छोटी सी उमर में भी पितामा भीशन को च्छमा पता था, और वो उसको जीवन दांग दे देता है, और वो चला जाता है, और महराजा जो है, वो बहुत खुश होते हैं, और वो फिर क्या करते हैं, वो अपने युवराज गोशित किया जाता है, और फिर वो आके अपने पिता के दर्वार में साथ में उनकी साथ ले रहे हैं, अब यहां से शुरू होती है, संगर्श की कहानी, चकित करने वाली कहानी, त्याग की कहानी, भीशन पितामा की शौरी की कहानी, जो मैं आगे आपको बतात क्यान प्राइ उनकी, चक्तर सक्तर सब्सके गुदय में